hello friend, InShot application से वीडियो के zoom in zoom out कैसे करेंगे तो आज के इस video में हम जानेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। इसके लिए हम inshot application ओपन करेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ओपन हो चुका है। अगर आपके पास नहीं है तो प्ले स्टोर से ईजिली आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ में देख सकते हैं वीडियो का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करेंगे और प्लस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ में आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से जो वीडियो के zoom in zoom out करना है वो वीडियो यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और नीचे में देख सकते हैं सही का निशान, इस पर आप क्लिक करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं कि ये वीडियो इसमें ऐड हो चुका है। यहाँ साइड में आप देख सकते हैं कन्वेस, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से सिक्सटी एस नाइन सेलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं कि ये वीडियो इसमें ऐड हो चुका है। इसे हम प्ले करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं कि ये नॉर्मल वीडियो है। तो इसे हम zoom in zoom out कैसे करेंगे तो आपको इस वीडियो पे इस तरह से क्लिक करना है और यहाँ में देख सकते हैं कि फ्रेम, इस पर आप क्लिक करेंगे और इस तरह से आपको हल्का आगे करना है और वीडियो के दोनों उंगली की मदद से इस तरह से आपको जूम इन करना है। अब इसे हम प्ले करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं कि जूम इन हो रहा है। और सेम प्रोसेस आपको वीडियो पे क्लिक करना है और की फ्रेम पे क्लिक करना है और वीडियो के आपको थोड़ा सा आगे करना है और इस तरह से आपको जूम आउट करना है। अब इसे आप प्ले करके देखेंगे तो अभी आप देख सकते हैं कि जूम आउट हो रहा है। तो ये पहला स्टेप है और दूसरा स्टेप आपको इस वीडियो के लेयर पे क्लिक करना है और इस तरह से आप इंस्टॉल करेंगे तो यहाँ में देख सकते हैं स्पीड, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ में एक कट लग जाएगा और इस तरह से आप आगे करेंगे और वीडियो की इस तरह से आप जूम इन करेंगे। अभी इसे आप प्ले करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं कि जूम इन हो रहा है। और सेम प्रोसेस आपको इस वीडियो पे इस तरह से आपको क्लिक करना है, स्पीड पे आप क्लिक करेंगे और इस तरह से थोड़ा आगे करेंगे और जूम आउट इस तरह से आप करेंगे और ओके करेंगे। अब इसे हम प्ले करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं कि जूम इन और यहाँ में देख सकते हैं कि जूम आउट हो रहा है। तो इस तरह से आप अपने वीडियो के inshot application में zoom in zoom out कर सकते हैं। इसके बाद इसे आप गैलरी में सेव कैसे करेंगे तो ऊपर में देख सकते हैं सेव का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से क्वालिटी सेलेक्ट करेंगे और सेव पे क्लिक करेंगे तो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो इस तरह से आप inshot application में वीडियो के zoom in zoom out कर सकते हैं। तो फ्रेंड, आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद है तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।